हेलो फ्रेंड्स तो आज की हमारी मूवी का नेम है Eternals जो मार्वल स्टूडियो की बहुत ही शानदार मूवी है, जिसे आईएमडीबी पर 7.3 की रेटिंग मिली है, जिसमें कई सारे अलग अलग सुपर हीरोज देखने को मिलेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम हमारी मूवी की ओर। तो मूवी की स्टार्टिंग होती है और 5000 बीसी से celestials को वहाँ पर दिखाया जाता है, जिसने सूरज और पूरे ब्रह्मांड को बनाया था और धरती भी उसकी ही रचना थी। और फिर जब इंसान की रचना हुई, तब वहाँ पर डीप स्पेस से कुछ अजीब से क्रिएचर भी आ गए थे, जिसे डेवियन कहा जाता था, जो कि बहुत ही खतरनाक थे। इसीलिए celestials ने इंसान को बचाने के लिए अपने दस सुपर हीरो को एक स्टारशिप से धरती पर भेजा। इसी celestials ने मिलकर धरती के सारे डेवियंट का खात्मा कर दिया और वो इंसानों के साथ धरती पर ही रहने लगे। लेकिन इतनी जल्द उन लोगों के विचार आपस में मेल नहीं खाते थे, इसलिए उन सभी ने फैसला कर लिया कि वो सब अपनी अपनी राह पर अलग अलग चले गए और इन्हीं सुपर हीरोज को Eternals के नाम से जाना जाता था। फिर वो सब एक दूसरे से अलग अलग हो गए। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें प्रेजेंट डे का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर इन दस सुपर हीरो में से एक लेडीज़ जिसका नाम sersi था, वो लंदन के म्यूज़ियम में पढ़ा रही थी। वो वहाँ के एक प्रोफेसर को पसंद करने लगती है। फिर वो दोनों एक दूसरे को डेट करते हैं। फिर जब sersi म्यूज़ियम में पढ़ा रही होती है, तभी वहाँ पर कुछ हिलना शुरू हो जाता है, जिस वजह से दीवार पर लगी हुई एक बहुत ही भारी पत्थर की कलाकृति एक स्टूडेंट पर गिरने ही वाली थी। लेकिन तभी sersi उसे हाथ लगाती है और उसे रेत में बदल देती है। असल में उसके अंदर एक ऐसी पावर होती है, जिसकी वजह से वो कोई भी बड़ी चीज को किसी भी चीज में बदल सकती थी। वहीं दूसरी ओर दूसरे Eternals को दिखाया जाता है, जो पृथ्वी पर किसी और का रूप बदल कर रह रहा था, जो किसी का भी रूप ले सकती थी, जिसका नाम sprite था, जो sersi के साथ ही रह रही थी। हालाँकि उसके धरती पर पूरे सात हज़ार साल बीत चुके थे, लेकिन उनकी उम्र एक दिन भी नहीं बढ़ी थी। फिर एक दिन sersi का बॉयफ्रेंड, जो कि उसके साथ उसके म्यूज़ियम में काम करता था, जिसका नाम डैन होता है, उसका बर्थडे होता है। और फिर जब वो लोग सेलिब्रेशन करके वापस आ रहे होते हैं, तभी एक डेवियंट वहाँ पर आकर उन पर हमला कर देता है। sprite, sersi और डैन उसका सामना करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो बहुत ही ताकतवर होता है। तभी sersi अपनी ताकत से उसके पैरों को जाम कर देती है, लेकिन वो छूट जाता है और sprite पर हमला करता है। और उससे पहले कि वो sprite पर हमला कर पाता, वहाँ पर ikaris नाम का इटरनल आ जाता है और ikaris जो कि बहुत ही शक्तिशाली होता है, वो अपने पावर से उस डेवियंट को घायल कर देता है। लेकिन वो डेवियंट अपने आप को खुद ही ठीक करने लगता है, यानी कि खुद ही वो अपने आप को हील करने लगता है। ये देखकर वो तीनों Eternals हैरान हो जाते हैं, क्योंकि आज से पहले कोई भी डेवियंट के पास ऐसी पावर नहीं थी और वो ऐसा नहीं कर पाते थे। फिर वो डेवियंट वहाँ से भाग जाता है। ikaris असल में वो इटरनल होता है जिसने 5000 साल पहले sersi से शादी की थी और करीबन 2000 साल पहले वो धरती को छोड़कर कहीं चला गया था। उसके जाने के बाद sersi अकेली हो गई थी, इसलिए वो डैन को डेट कर रही थी। लेकिन यहाँ पर sersi को समझ आ गया होता है कि डेवियंट वापस आ गए हैं, इसलिए वो डैन को कहती है कि मुझे अब जाना होगा। और डैन भी अब समझ चुका था कि ये सारे सुपर हीरोज है, और वो उसे पूछता है कि जब थेनोस यहाँ पर आया था और इतनी प्रॉब्लम्स हुई थी, तब तुम लोग कहाँ पर थे और तुम लोगों ने उस वक्त मदद क्यों नहीं की थी? sersi उसे बताती है कि हमें दुनिया के पर्सनल मामलों में इंटरफियर करने की इजाज़त नहीं है। हम यहाँ सिर्फ़ डेवियंट को मारने और धरती पर टेक्नोलॉजी बढ़ाने के लिए आए हुए हैं। इसके बाद वो अपने साथियों के साथ वहाँ से निकल जाती है। वो अपने लीडर ajak के पास जाते हैं और जब वो वहाँ पर पहुँचते हैं तो देखते हैं कि ajak मर चुकी है। वो लोग समझ जाते हैं कि जिस डेवियंट ने उस पर हमला किया था, उसी ने ajak को मारा है और ajak के अंदर ऐसी शक्तियाँ थी कि वो अपने जख्मों को खुद ही भर सकती थी, यानी कि वो अपने घाव को हील कर सकती थी। और अब उसी की ये शक्ति डेवियंट के अंदर है, यानी कि उस डेवियंट ने ajak को मारकर उसकी सारी पावर को अपने अंदर एब्जॉर्व कर लिया था। तभी ajak की बॉडी से एक रोशनी निकलती है और वो sersi की बॉडी के अंदर चली जाती है, जो इस बात का प्रतीक होता है कि ajak ने अगला लीडर sersi को चुना है। वो लोग समझ चुके थे कि जो डेवियंट अब लौट आए हैं वो बहुत ही खतरनाक है और बहुत ही शक्तिशाली है, इसलिए वो लोग फैसला करते हैं कि वो सभी Eternals को इकट्ठा करेंगे। वो लोग एक एक करके सभी Eternals के पास जाते हैं जो धरती पर आम इंसान की तरह रह रहे थे। हालाँकि कोई भी वापस आने के लिए इंटरेस्टेड नहीं था, लेकिन जब वो लोग ajak की मौत के बारे में सुनते हैं तो वो सब इकट्ठा होने के लिए रेडी हो जाते हैं। फिर sersi फैसला करती है कि वो arishem के पास जाएगी। arishem वो है जिसने इन सबको बनाया है और वो अपनी शक्तियों से arishem के पास जाती है। और फिर arishem sersi को धरती के इंसानों की सच्चाई के बारे में बताते हैं। वो कहते हैं कि हमने धरती की कोख में एक celestial का बीज बोया है, जिसे पूरी तरह से ग्रो होने में सात हज़ार साल लगेंगे। जिस तरह से पेड़ और पौधे अपने जीवन की एनर्जी के लिए सूरज का इस्तेमाल करते हैं, उसी तरह celestial को अपनी एनर्जी इंसानों के जीवन से मिलती है। वो साथ में ये भी बताते हैं कि उसने सबसे पहले डेवियंट को बनाया था, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा खूंखार हो गए थे और वो धरती के जीवन को खत्म करने लगे। इसीलिए arishem ने Eternals को बनाया ताकि डेवियंट को खत्म कर दिया जाए। फिर sersi ये सब सच जानने के बाद घबरा जाती है, क्योंकि उसे पता था कि celestial को धरती के कोख में रखे हुए पूरे सात हज़ार साल बीत चुके हैं, यानी कि celestial के बाहर आने का वक्त बहुत ही करीब है और अगर धरती से celestial बाहर निकले तो धरती पर इंसानियत खत्म हो जाएगी। दरअसल arishem खुद भी एक celestial है और वो अपनी प्रजाति को बढ़ाने के लिए इसी तरह से प्लेनेट का इस्तेमाल करते हैं। sersi को पूरा सच पता चलने के बाद उसे बहुत ही बुरा लगता है, क्योंकि वो पिछले सात हज़ार सालों से धरती पर रह रही थी, वो इंसानों से कनेक्ट हो चुकी थी और वो नहीं चाहती थी कि धरती का खात्मा हो। फिर sersi वापस आ जाती है और अपने साथियों को पूरा सच बताती है कि किस तरह से इमरजेंस का दिन आने वाला है, यानी कि वो दिन जिस दिन धरती की कोख से celestial बाहर निकलेंगे और पूरी इंसानियत का खात्मा हो जाएगा। और इटरनल ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहते थे, इसलिए वो अपने एक और साथी को ढूँढने के लिए अमेज़न के जंगलों में जाते हैं।
जिसका नाम druig होता है और वो इन लोगों के साथ जाने से मना कर देता है। उसी रात अमेज़न के जंगलों में डेविएंट और डेविएंट का लीडर उन पर हमला कर देते हैं। sersi अपने पावर से एक डेविएंट को पेड़ में बदल देती है, लेकिन ठीक उसी वक्त डेविएंट का लीडर उनके एक साथी gilgamesh को मारकर उसकी पूरी पावर को अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेता है। gilgamesh की पावर पाने के बाद वो डेविएंट अपनी शक्ल बदल लेता है और वो इंसान के जैसा दिखने लगता है। साथ में उसे इमरजेंस के बारे में भी पता चल जाता है, जिसके बाद वो वहाँ से भाग जाता है और अब वो Eternals अपने साथी की मौत से बहुत ही ज्यादा दुखी हो जाते हैं। इसके बाद सारे के सारे Eternals इराक जाते हैं, जहाँ पर आज से सात हजार साल पहले उन्होंने जमीन के नीचे अपनी स्पेसशिप को दबा दिया था। वो अपनी पावर से उस स्पेसशिप को बाहर लाते हैं और जब वो लोग उस स्पेसशिप के अंदर जाते हैं तो वहां पर उसकी एक साथी पहले से ही मौजूद होती है, जो बोल नहीं सकती थी और जिसकी रफ्तार बिजली से भी तेज होती है। उसका नाम makkari होता है। तभी उन्हीं में से एक इटरनल जिसका नाम phastos होता है, वो बताता है कि हम सबको अपनी पावर को इकट्ठा करना होगा, तभी हम इमरजेंस यानी कि हम celestials को धरती के बाहर आने से रोक सकते हैं और हम इंसानों को बचा सकते हैं। फिर वो अपनी टेक्नोलॉजी वाली पावर से सबको एक चीज दिखाता है जिसका नाम यूनिमाइंड होता है। वो कहता है कि हमें यूनिमाइंड को बनाना होगा ताकि हम celestials को धरती की कोख से बाहर आने से रोक सके। लेकिन तभी ikaris उनका साथ देने से मना कर देता है। वो कहता है कि मैं arishem के खिलाफ नहीं जा सकता हूँ, वही हमारे क्रिएटर है और उसी ने ही हमें बनाया है। और इसके बाद ikaris सबको सच बताता है कि ajak ने मुझे इमरजेंस के बारे में आज से कई सौ साल पहले बता दिया था। इसके बाद मैं यहाँ से चला गया था और आज से छह दिन पहले जब मैं वापस लौट कर आया तो उसने फिर से मुझे एक बार इमरजेंस के बारे में बताया। उसने भी मुझे इमरजेंस को रोकने के बारे में ही बताया था। उसने कहा था कि हमें celestials को धरती की कोख से बाहर आने से रोकना होगा, लेकिन मैं ऐसा नहीं करना चाहता था और मैं arishem को किसी भी कीमत पर धोखा नहीं देना चाहता था। इसलिए मैंने ajak को डेविएंट के आगे फेंक दिया और उसे मरवा दिया और डेविएंट ने उसे मारकर उसकी शक्ति को एब्जॉर्व कर लिया। उसके मरने के बाद मैं वापस उसे उसी जगह पर लेकर गया जहां तुम लोगों ने उसकी लाश देखी थी। यहाँ पर दूसरे Eternals ये सब सुनकर बहुत ही गुस्से में आ जाते हैं और वो लोग बहुत ही दुखी हो जाते हैं कि उनकी लीडर ajak की मौत का कारण ikaris है। फिर ikaris वहां से जाने लगता है। sprite भी उसके साथ ही चली जाती है क्योंकि वो ikaris से प्यार करती थी। उन दोनों के जाने के बाद उनका एक और साथी वहां से चला जाता है। वो कहता है कि हम ikaris के बिना कुछ भी नहीं कर सकते हैं। फिर वहां पर बचे हुए Eternals में से phastos sersi से कहता है कि तुम्हारे पास जो स्टोन है तुम उसकी मदद से arishem से जुड़ी हुई हो और हम उसकी ताकत से एक बैंड बना सकते हैं। फिर phastos स्टोन की शक्ति की मदद से एक बैंड बनाता है। फिर वो सब अपना स्पेसशिप लेकर हिंद महासागर यानी कि इंडियन ओशन पर जाते हैं, जहां पर एक ज्वालामुखी होता है और वहीं से ही वो celestial निकलने वाला था। ikaris और sprite पहले से ही वहां पर होते हैं जो उनके स्पेसशिप को दूर से देख लेते हैं और फिर जब वो तीनों Eternals अपने दिमाग की पावर से इमरजेंस को रोकने की कोशिश कर रहे होते हैं तभी ikaris उन पर हमला कर देता है। इसकी वजह से सबके सब डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। फिर उन सबके बीच में एक जबरदस्त फाइट शुरू हो जाती है।
sersi phastos से कहती है कि मैं ज्वालामुखी के पास इमरजेंस को रोकने के लिए जा रही हूँ, तुम ikaris को रोको। फिर sersi भागती हुई ज्वालामुखी के पास पहुंच जाती है और वहीं दूसरी ओर सबके सब Eternals ikaris से लड़ रहे होते हैं। तभी वहां पर डेवियन का लीडर भी आ जाता है और उन पर हमला कर देता है। वहीं दूसरी ओर हमें sersi को दिखाया जाता है और जब वो आगे बढ़ रही होती है तभी sprite उस पर पीछे से हमला कर कर उसे जख्मी कर देती है। वो sersi से बताती है कि मैं सात हजार सालों से धरती पर हूँ, लेकिन मैंने कभी प्यार को महसूस नहीं किया है और अब मैं ikaris से प्यार करती हूँ और इसीलिए मैं उसका साथ दे रही हूँ। और इससे पहले कि वो sersi को कोई और नुकसान पहुंचाए तभी पीछे से druig आकर उसके सर पर मारकर उसे बेहोश कर देता है। तभी हमें गुफा में डेवियन के लीडर को दिखाया जाता है जो कि thena के साथ लड़ रहा होता है। वो thena को अपने कब्जे में ले लेता है और उसे जकड़ लेता है और उसकी शक्तियों को एब्जॉर्ब करना शुरू कर देता है। दरअसल thena बार बार अपने सपनों की दुनिया यानी कि दूसरी दुनिया में चली जाती थी और thena के पास ऐसी पावर भी होती है जिसकी वजह से वो खतरनाक से खतरनाक हथियार एक ही पल में निकाल लेती थी और तभी उसे होश आता है और उसके हाथ में दो तेज खतरनाक हथियार आ जाते हैं जिससे वो डेवियन के लीडर को मार देती है। वहीं दूसरी ओर हम देखते हैं कि इमरजेंस शुरू हो चुका था, यानी कि धरती की कोख से अब celestial बाहर निकल रहा था, जिसे देखकर sersi अपने पावर से उस पूरी जगह को पत्थर में बदलना शुरू कर देती है ताकि वो पूरी जगह जम जाए और celestial बाहर ना निकल पाए। जब ikaris ये सब देखता है तो वो sersi को मारने के लिए उसकी ओर आगे बढ़ता है, लेकिन तभी उसे वो पल याद आते हैं जो पल उसने sersi के साथ बिताए थे। वो दोनों हजारों साल पहले एक दूसरे को बहुत ही प्यार करते थे और यहाँ पर उनका मन बदल जाता है और उसे एहसास होता है कि वो गलत साइड से लड़ रहा था, इसलिए वो और sprite भी बाकी Eternals के साथ मिल जाते हैं, जिससे sersi के माइंड की पावर और भी ज्यादा बढ़ जाती है और वो उस पूरी जगह को पत्थर में बदलने में कामयाब हो जाती है, जिससे celestial पूरी तरह से बाहर नहीं निकल सकता है। हालांकि उसका हाथ और सर बाहर निकल ही चुके थे, लेकिन वो वहीं पर ही पत्थर बनकर रह जाता है। फिर हम देखते हैं कि ikaris को अंदर से गिल्ट फील होता है और इसी गिल्ट की वजह से वो सूरज की ओर निकल पड़ता है और पिघल कर खत्म हो जाता है। वहीं sprite अब sersi से कहती है कि वो एक ह्यूमन में बदलना चाहती है। sersi के पास अभी भी यूनिमाइंड की पावर होती है, इसलिए वो sprite के कहने पर उसे एक इंसान बना देती है, यानी कि अब वो एक आम इंसान है। इमरजेंस के रुकने से धरती अब पहले की तरह नॉर्मल हो गई थी और अब लास्ट में छह Eternals बचे थे जो कि दो टीम में बट जाते हैं, जिसमें से तीन धरती पर ही रह जाते हैं और तीन अपने स्पेसशिप में बैठकर निकल जाते हैं। अब जो तीन Eternals धरती पर बचे थे उसमें से एक sersi होती है, दूसरा kingo और तीसरा phastos होता है। और तभी आसमान में से arishem की शक्ति उन तीनों को अपनी ओर खींच लेती है जिसने उसे बनाया था। arishem उन तीनों से कहता है कि तुमने इमरजेंस को होने से रोका है, तुम लोगों ने मिलकर एक celestial को मारा है और इसकी सजा तुम्हें जरूर मिलेगी, जिसके लिए मैं तुम्हारी यादों को चेक करूंगा और अगर तुम्हारी यादों से मुझे लगा कि इंसानों को धरती पर रहने का हक है और उन्हें जीना चाहिए तो मैं उन्हें छोड़ दूंगा। इसके बाद वो इन तीनों को अपने साथ ले जाते हैं। फिर इस मूवी के लास्ट सीन में हम देखते हैं कि जो तीन Eternal स्पेसशिप में बैठकर गए थे उनके सामने दो लोग आते हैं, जिसमें से एक का नाम पीप होता है।
जो ईरोस का असिस्टेंट होता है, और दूसरा खुद ईरोस होता है जो कि थेनोस का भाई था, जो Eternals की मदद करना चाहता था। फिर हमें डैन को दिखाया जाता है जिसका पूरा नाम डैन विटमैन होता है। वो एक बॉक्स खोलता है जिसमें एक शानदार तलवार होती है जो उसे पुकार रही होती है, और तभी डैन के पीछे से एक इनविजिबल शख्स की आवाज आती है जो डैन को कहता है कि are you ready for that. और इसी के साथ हमारी मूवी यहाँ पर खत्म होती है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।